Hello student, RCI education hub Bansur की ऑनलाइन क्लासेज में आपका हार्दिक स्वागत है। मिनी कोटा के नाम से जाना जाता है BANSUR क्षेत्र को, जिसका सर्वाधिक श्रेष्ठ परीक्षा परिणाम देने वाला SCHOOL है RCI school Bansur. State merit व जिला मेरिट देने वाला SCHOOL है RCI school Bansur. RCI school Bansur में ऑनलाइन एडमिशन प्रक्रिया चालू है। अतः ऑनलाइन एडमिशन लेने के लिए मैं मोबाइल नंबर बोल रहा हूँ, नोट करेंगे, nine double zero one four double five double eight one. दोबारा से सुने, nine double zero one four double five double eight one पर न्यू स्टूडेंट लिखकर व्हाट्सअप करें। आज की क्लास में हम बात करेंगे PCR. PCR क्या है? PCR polymerase chain reaction. Polymerase एक एंजाइम है, चेन रिएक्शन यानी श्रृंखला अभिक्रिया। PCR क्रिया में सैंपल लिया जाता है, सैंपल से डीएनए प्राप्त किया जाता है और टारगेट डीएनए लिया जाता है और PCR क्रिया संपन्न होती है जो थर्मल साइक्लर में संपन्न होगी और जो टारगेट डीएनए है उसकी अनेक प्रतियां बनेंगी, यानी copy of the target DNA किस प्रकार से बनेंगी ये आप मैकेनिज्म ऑफ PCR में अध्ययन करेंगे। PCR क्रिया के अंदर थर्मल साइक्लर, जो डायग्राम आप देख पा रहे हैं, थर्मल साइक्लर है जिसके अंदर PCR क्रिया संपन्न होगी। ये ताप को नियंत्रित करता है, जिसके अंदर PCR क्रिया संपन्न होगी और डीएनए की प्रतियां बनेंगी। PCR क्या है?
PCR का अर्थ है पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, अर्थात पॉलीमरेज श्रृंखला अभिक्रिया। PCR का विकास कैरी मुलस ने किया था, ये आपको ध्यान रखना है। ये बोर्ड एग्जाम में पूछा भी गया क्वेश्चन है कि PCR का विकास किसने किया था, कैरी मुलस ने उन्नीस सौ तिरासी में। PCR एक ऐसी विधि है जिसके द्वारा डीएनए की छोटे से खंड से कुछ ही घंटों में करोड़ों प्रतियां बनाई जा सकती हैं। ये पिछली बार बोर्ड एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है एग्रीकल्चर BIOLOGY में कि उस विधि का नाम लिखिए जिसके द्वारा डीएनए के छोटे से खंड से कुछ ही घंटों में करोड़ों प्रतियां बनाई जा सकती हैं। तो क्या लिख आंसर क्या होगा, PCR. यह तकनीकी पूर्णतः स्वचालित है जो तापीय चक्रों पर निर्भर करती है कि आप ताप बढ़ाएंगे घटाएंगे तो आप देखेंगे कि जैसे ही आप बहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड करेंगे तो टेक डीएनए पॉलीमरेज बहत्तर डिग्री पर क्या होता है, अधिक सक्रिय होता है, जिससे डीएनए की प्रतियां बनेंगी। PCR में सामान्य डीएनए पॉलीमरेज के स्थान पर टेक डीएनए पॉलीमरेज, ये भी आप ध्यान रखेंगे कि इसके अंदर सामान्य डीएनए पॉलीमरेज होता है उसके स्थान पर टेक डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम काम में लिया जाता है। Taq DNA polymerase enzyme Thermus aquaticus, ये आपको ध्यान रखना है, अच्छा क्वेश्चन है यहाँ से। थर्मस एक्वाटिकस नामक जीवाणु से प्राप्त किया जाता है। यह एंजाइम ताप स्थायी होता है, अर्थात बहत्तर डिग्री पर अधिक सक्रिय होता है। तो ये है PCR की सामान्य बातें। इसके बाद में हम अध्ययन करेंगे मैकेनिज्म ऑफ PCR, यानी PCR की क्रियाविधि। तो डायग्राम के माध्यम से समझेंगे। तो पहले इन लाइनों को इरेज कर देता हूँ, उसके बाद में अगले पेज के ऊपर PCR की क्रियाविधि। PCR की क्रियाविधि तीन चरणों में पूरी होती है। पहला विकृतीकरण, निष्क्रियकरण बोलते हैं डीनेचुरेशन। ये एक द्विसूत्री डीएनए है जिसमें पहला रज्जु पाँच डैश से तीन डैश, दूसरा है तीन डैश से पाँच डैश। ये क्रिया थर्मल साइक्लर में संपन्न होती है।
अर्थात जब अभिक्रिया के मिश्रण का तापमान 90 से अट्ठानवे डिग्री सेंटीग्रेड किया जाता है तो डीएनए के दोनों रज्जु जो आप देख पा रहे हैं अलग अलग हो जाते हैं। इसे बोलते हैं विकृतीकरण। पहला चरण है कि यहाँ देख देख पा रहे हैं कि यहाँ जो क्षारकों के बीच में हाइड्रोजन बंध टूट जाता है, जिससे डीएनए के दोनों रज्जु क्या हो जाते हैं, अलग अलग हो जाते हैं। इसे बोलते हैं विकृतीकरण, डीनेचुरेशन। दूसरा चरण हुआ एनीलिंग, तापानुशीलन। अब अभिक्रिया के मिश्रण का तापमान 40 से 60 डिग्री सेंटीग्रेड किया जाता है तथा दोनों डीएनए प्राइमर्स, ये प्राइमर्स है। प्राइमर्स क्या होते हैं, बात प्राइमर्स की करेंगे कि प्राइमर्स क्या है। छोटे रासायनिक संश्लेषित अल्प न्यूक्लियोटाइड जो डीएनए क्षेत्र के पूरक होते हैं उन्हें प्राइमर्स बोलते हैं। यही डीएनए संश्लेषण क्रिया की शुरुआत करते हैं। ये आगे बढ़ेंगे, पीछे से क्षारक जोड़ते जाएंगे, तो प्राइमर्स होते हैं। यही डीएनए संश्लेषण क्रिया की शुरुआत करेंगे। जब अभिक्रिया के मिश्रण का तापमान 40 से 60 डिग्री सेंटीग्रेड किया जाता है तो दोनों डीएनए प्राइमर्स, एक प्राइमर्स ये है, एक प्राइमर्स ये है, प्रत्येक डीएनए रज्जु के तीन डैश सिरे पर जुड़ जाता है। इसे बोलते हैं एनीलिंग। तीसरा चरण आता है संश्लेषण विस्तार, एक्सटेंशन बोलेंगे। तो अगले पेज के ऊपर चलते हैं। डायग्राम सही नहीं दे, देख पा रहे हैं आप, इन लाइनों को भी रेज कर देता हूं। अब तापमान को इस स्तर पर रखते हैं जिससे अधिकतम दर पर डीएनए संश्लेषण हो सके। टेक डीएनए पॉलीमरेज बहत्तर डिग्री पर सक्रिय होता है। तो तापमान कितना किया जाता है, सत्तर से पिचहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड किया जाता है। तो डीएनए प्राइमर पूरक न्यूक्लियोटाइड को जोड़ते हुए दो डीएनए प्रतियां बना बना देता है कि जैसे आगे बढ़ता जाएगा, जो आप देख रहे हैं इधर, ये आगे बढ़ता चला गया, इधर आगे बढ़ेगा, पीछे से क्षारक क्या होते हैं, जोड़ते चले जाते हैं। दो डीएनए प्रतियां बन जाती हैं। तीसरा चरण के पूरा होने पर PCR का प्रथम चक्र पूरा होता है। प्रत्येक चक्र को पूरा होने में चार से पाँच मिनट का समय लगता है। जैसे ही दो डीएनए की दो प्रतियां बनेंगी, ये डीएनए की दो प्रतियां बन चुकी हैं, ये दो प्रतियां वापस प्रथम चरण में चली जाएंगी तो दो से चार बनेंगी, चार से आठ बनेंगी, तो ये चक्कर जारी रहेगा।
PCR का उपयोग की बात करें, वांछित डीएनए की अनेक प्रतियां बनाने में PCR का उपयोग किया जाता है। प्रोब डीएनए फिंगरप्रिंट बनाने में PCR का उपयोग किया जाता है। प्रोब डीएनए क्या है? डीएनए के वे खंड जिनकी सहायता से किसी भी जीव में उपस्थित उसके पूरक डीएनए खंडों की पहचान की जा सकती है, उसे प्रोब डीएनए बोलते हैं, जो आगे आप पढ़ेंगे। अनेक आनुवंशिक रोगों के निदान में PCR का उपयोग करते हैं। डीएनए का क्षारक अनुक्रम पहचानने में PCR का उपयोग किया जाता है। नोट ध्यान रखना है, PCR साठ चक्रों तक किया जा सकता है, लेकिन साधारणतः बीस से तीस चक्कर ही किए जाते हैं। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।